हलो एविवन आइम सार्थक PCCP Maths Faculty in Resonance आज हम क्लास 10 के लिए जो चैप्टर है हमारा ट्राइंगल्स उसके बारे में जानने वाले हैं कि यह चैप्टर हमारे बोर्ड में कितना वेटेज रखेगा और किस किस तरह के क्वेस्शन हमसे पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक हैं जिनको हमें कवर करना है तो चलो देखते हैं जरा तो ट्राइंगल्स जो है बैसिकली सिमिलर ट्राइंगल्स है इसके अंदर सबसे पहला टॉपिक जो है जिसको हमें cover करना है वो है BPT जिसको आप basic proportionality theorem भी कहते हो और इसका नाम Thales theorem भी है तो ये सबसे पहली चीज हमको cover करनी है ठीक है अब इसमें क्या-क्या देखना है देखना ध्यान देना इस theorem की statement आपको आनी चाहिए ना आपको इस theorem के अंदर statement पता होनी चाहिए इसका proof पता होना चाहिए ठीक है और इस पर based question भी हमसे पूछे जाते हैं इस theorem पर based questions भी हमसे पूछे जाते हैं सही है तो ये भी हमें cover करने दूसरी चीज हमसे पूछी जाती है इसी theorem का converse converse of bpt ठीक है इस theorem का भी वही same statement और proof दोनों हमको आने चाहिए statement proof और same thing यहाँ पर कि इस property पर based भी questions हमसे पूछे जा सकते हैं आता ही है यह हो गई पहली चीज जो हमको आनी चाहिए इसके अलावा जो चीज है जो topic है जो cover करने हैं हमको इसके अंदर वह है criteria of similarity criteria for similarity यह topic भी हमें cover करने हैं तो सबसे पहले तो हमको इसके अंदर जानना होगा कि जो similarity है यह क्या होती है इसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना होगा ठीक उसके बाद जो भी criteria है similarity के तीन criteria है ठीक है एक तो है angle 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 एक है side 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 और एक है side angle side ठीक है इसी का ही छोटा पार्ट है double angle है न हमें इन theorems के यह theorems है तीनों की तीनों है न यह तीनों criteria के साथ साथ theorem है यह तो इन theorem के proof क्योंकि NCRT में दिये गए है तो हमें आने चाहिए जनरली बोर्ड में पूछा नहीं जाता है पर ठीक है हमें आने चाहिए क्योंकि NCRT में है इसका ठीक है तो यह theorem के proof भी हमको आने चाहिए अब इन property को use करते हुए आपने NCRT के exercise जो है उसमें देखा होगा बहुत सारे questions है उनको भी solve करना हमें आना चाहिए ना इन पर इन property पर based questions हम से पूछे जाते हैं वो हमें आने चाहिए सही है तो यह topic हो गया यही जो topic है पूरा इसके अंदर अभी यही है फिलाल NCRT में जो syllabus हटाने के बाद यह topics हमको अच्छे से आने चाहिए अब इसमें यह देखते हैं कि कैसे कैसे सब्सक्राइब कितने marks के बन सकते हैं तो अब देखो होता क्या है यह जो theorem है ठीक है theorem के अंदर statement proof और question होता क्या statement पूछेंगे statement बताओ proof करो और उसी के साथ question देखे 5 marks का question बन सकता है ठीक है 5 marks का question जो है बन सकता है ठीक है ऐसा यहां भी हो सकता है इसी बात नहीं है कि इस theorem का proof पूछ लें और आप से बोलें कि इसका statement बोलें proof बोलें और फिर उस पर बेस एक चोड़ा सा question देदें ठीक है ऐसा हो सकता है बाकि यह जो questions है इस property का use करते हुए question आ जाए कि हाँ वही सीधा सीधा बीपीटी का proof बीपीटी पर एक question दे दिया कि हाँ इसको solve करो ठीक है तो यह आपके प्रूफ पर ठीक है similarity के प्रूफ पर तो generally नहीं पूछा जाता है पर हां पूछा जा सकता है इसकी criteria को use करते हुए questions पूछे जा सकते हैं जैसे two marks का भी question बन सकता है ठीक है या चाहें तो थोड़ा सा बड़ा question आ जाए तो three marks का question भी पूछा जा सकता है सही है तो इस तरह की चीजे जो है हमसे इस topic के अंदर पूछी जा सकती है आप इसको solve करने के लिए ncrt जो है ठीक है ncrt के एक तो solve examples कर लो और चाहो तो exercise कर लो एक्सराइज के question भी आप कर लो ncrt के अच्छे questions है उसके अलावा अगर हम देखें तो कुल मिलाके आप देखो कितना जो है वेटेज रहने वाला है इस chapter का तो लगभग लगभग मान लो आप एक question पांच नंबर का आ सकता है एक एक नंबर का भी आ सकता है छे तीन नंबर का सकता है नो है ना तो कुल मिलाके नौ नंबर का जो है इस chapter का वेटेज रहने वाला है ठीक है तो काफी बड़ा chapter रहेगा हमारे लिए माक्स के लिए ठीक है तो आप इस chapter को बहुत अच्छे से पढ़ना है अपने को ठीक है तो यह सारी चीजे पढ़ने के बाद आप detailed वीडियो जो है इस chapter का हमने जो बनाया हुआ है जिसमें हमने कैसे कैसे question मैं आपर बता रहा हूं कि यह चीजे आ सकती है तो यह आप पढ़ कर सकते हो वहां जाकर detailed वीडियो में देखोगे इसको तो आप उसको देखने के लिए क्या कर सकते हो description box में जाओ link है link पर जाओ उसको देखो अच्छे से पढ़ो समझो I hope सभी चीजे आपको समझ आई होंगी that's all for the day thank you